हाई स्टुडेंट्स कैसे हो आप सब आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं आरेस के बारे में यह आपका लास लेंद कंप्यूटर का एक टॉपिक है और बेसिकली इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि आरेस क्या होते हैं और उसके सासरे तो यहाँ पर बनाए अगर हम एरे की एक सिंपल सी डिफिनिशन की बात करें आप एक जैसी कोई भी वाल्यूज लो और उसका एक कलेक्शन बना लो उसी को हम बोलते हैं अब वैसे तो यह डिफिनिशन बहुत है लेकिन चलो इसको एक और तरीके समझने कोशिश करते हैं तो उसके लिए यहाँ आप मैं एक ट्रेन को डॉक कर लेता हूं आई होप आप समने एक ट्रेन तो देखी होगे रियल लाइफ में तो चलो उसको बनाते हैं यहाँ पर इस ट्रेन में पांच डब्बे लगे हों हैं तो यहाँ पर इन बॉक्स को आप ऐस मेमोरी लोकेशन समझ सकते हो एक इमाजिन कर सकते हैं रियल लाइक में त्रेन के अंदर पैस्टरेंगर करते हैं बाँ इस ट्रेन की हल्प से मैं आपको आएरे की कुछ इंपॉर्टं प्रॉपर्टिय एक को इन करूंगा जो कि आप ध्यान से समझना ठीक है बहुत ही इंपॉर्टं लेने ज्यादा अच्छा है आप को समझ दो, so array की बहुत ही एक important property होती है, that it has a fixed size, यह आप याद रखना, अब सोच के देखो, जब भी कोई train चल रही होती है, क्या चलती train में, आप यहाँ पे डबो की संख्या घटाया बढ़ा सकते हो, ऐसा तो नहीं हो सकता, अगर train कहीं रुकेगी, तब जाके आप उसके को change करोगे, उसमें घटाने या बढ़ाने के लिए, तो यहाँ पे एक array की खास property होती है, that it has a fixed size, चुकि array का disadvantage भी है, कि आपने एक बार train बना लिया, एक array बना लिया, create कर लिया, so उसमें जितने भी आपने डबे लगा दिया, जितनी भी उसमें, places assign कर दी एक बार, उतनी places क वो array बन जाता है, और उसका size आप चलते हुए change नहीं कर सकते, बतलब चलते हुए program में, आप array का size change नहीं कर सकते, so पहली property array की यह है, that it has a fixed size, and second property, obviously, मैंने यही पे लिख दिया, that the values are of similar types, तो यहाँ पे जो values होंगी, values are of similar types, तो इसको हम यहाँ पे example की आप से देख सकते है that यहाँ पे, जितनी भी हमाई values होंगी इन boxes के अंदर, यहाँ तो सारी number type की values होंगी, जैसे for example, आप यहाँ पे दे सकते हो 10, यहाँ पे आपने दे दिया 50, यहाँ पे दे दिया 2, यहाँ पे 30, और यहाँ पे 45, आप कोई भी random number की values यहाँ दे सकते हो, so यह आपका एक array होग यहाँ पे दे दिया आपने grapes, और यहाँ पे दे दिया banana, और यहाँ पे आपने दे दिया orange, तो यहाँ पे आप name भी दे सकते हो, आप string type का array अगर बनाओगे, जहाँ पे words होंगे, तो यहाँ पे आप words दे सकते हो, words का array बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे आप ऐसा नहीं कर सकत आधे में तो words दिये और यहां पर आपने numbers देना start कर दिये यहां पर 1, यहां पर 2, यहां पर 3 So this is not an array एक array के अंदर जितनी भी values आपकी save होती है वो सारी एक जैसी होनी चाहिए या तो सारी numeric होनी चाहिए या तो सारी character based होनी चाहिए या तो सारी string based होनी चाहिए या फिर किसी और composite data type की होनी चाहिए means सारी value एक जैसी होनी चाहिए और यहां पर एक और property हमें समझ में आती है arrays की that यहां पर आपको different boxes को access करने के लिए एक number की ज़रुवत पड़ती है जिसे हम बोलते है indexes यहां पर होती है indexes index का मतलब यह होता है कि हर box की अपनी एक location होती है एक place होती है जिसको हम assign करते है as index means यहां पर पहले box का index हमारा हो जाता है 0 index पहले box का जो address होगा वो होगा 0 फिर अगले box का हमारा index हो जाएगा 1 फिर third box का index हो जाएगा 2 उसके बाद 3 and 4 so basically 0, 1, 2, 3, 4 are the indexes of these boxes मतलब यह location बताएगी हर box का right so यहां पर यह indexes हो जाती है अब यहां पर समझने वाली बात यह है that अगर array का size n है if array का size is n तो यहां पर indexes कहां से कहां तक होगी then indexes are from 0 to n-1 तो आपकी indexes कहां से कहां तक होगी हमारे जो example है, इसमें हमारे train में कितने boxes है 5, तो यहां पर हमारे array का size है वो 5 था, लेकिन indexes कहां से कहां तक थे from 0 to 4, तो indexes हमेशा एक कम तक ही रहते हैं length से, right, so यह कुछ properties है array की अब यहां पर एक और property आप समझ सकते हो इस तरह कि यहां पर जितने भी boxes हैं, वो सारे continuous pattern में यहां लगे हुए है तो यहां से हमें array की एक और खास यह समझ में आती है that array के अंदर जो memory locations होती है memory locations जो भी होती है, वो सारी linear होती है या continuous होती है memory locations होती है, so यहां पर ऐसा नहीं होगा कि आपने एक value तो इस location पे save कर दे हो, दूसरी value आप कहीं और memory में save कर रहे हो जित्ती भी यहां values होती है, वो सारी एक के बाद एक memory locations में save होती जाती है so यह सारी property होती है, that array is a collection of similar types of values दूसरा, इसकी एक fixed size होती है, एक बार आप उसका size बता दोगे तो size को आप change नहीं कर सकते हो, चलते है program में then it has values of similar types, then अगर हमाई area का size n है तो यहां पे हमाई indexes कहां से कहां तो होगी, 0 to n-1 जैसे कि यहां पे हमारा 5 size का area था, 5 यहां पे boxes थे तो indexes कहां से कहां तक होती है, 0 से 4 तक, मतलब एक कम तक, right और यहां पे जितने भी memory allocations होती है, जितने भी आप values save करते हो वो सारी memory में दूर-दूर save नहीं होती है, वो hardest में या किसी भी memory में एक के बात linear way में save हो जाती है, तो यह आपका होता है एक area, इसके कुछ advantages होते हैं, कुछ disadvantages होते हैं, advantages यही है कि यहां पे आप बहुत सारी values को, एक single variable के अंदर save कर सकते हो और उसको access करना भी काफी easy होता है, पाकी disadvantage यही है कि आप यहां पे size को change नहीं कर सकते हो चलते program में जिसके लिए आप list का use कर सकते हो, वो आप आगे जाके कभी पढ़ोगे पर यहां पे हमको array के बारे हम पढ़ना है, यह था array का एक basic concept तो चलो भी इसके बारे में कुछ और चीज़ों को भी समझ लेता है अब बात आती है कि Java में हम arrays को बनाते कैसे हैं जो basically Java के अंदर आप बहुत से type के arrays बना सकते हो basically मैंने बताया था कि array किसी भी एक particular type का हो सकता है जैसे कि for example आपका number वाला array हो सकता है यानि कि वो integer array हो सकता है, double type की values का array हो सकता है या फिर आप अगर नाम input करना चाहते हो, words को input करना चाहते हो, कही सारे तो यहां पे आप string type का array बना सकते हो तो कैसे बनाते हैं उसके आते हैं जिसे मानलो आपको जावा में एक numeric array बनाना है, number type का array बनाना है तो आपको कुछ इस तरह लिखना होगा, that, int, किस type का array तो पहले आप type बताओगे, उसके बाद अपने array का आप कोई भी नाम जो लेना चाहते हो जैसे मानलो, for example, मैं अपने array का नाम A रखना चाहता हूँ यहां पर मैं रख दूँगा A, और उसके बाद, अब यहां पर यह normal variable, array variable से अलग कैसे होता है यहां पर आपको लगाना होता है, square bracket, अब यह square bracket यह बता रहा है कि यह A एक normal variable ना होके एक array का variable बनने वाला है यहां पर is equal to हम लिखेंगे आगे new, new क्या करता है, array को बनाने में my help करता है new keyword फिर से हम लिखेंगे int, जिस type का हम array बना रहे थे, again वो लिखेंगे उसके बाद, इस int के आगे हम लगा देंगे square bracket फिर इस square bracket के अंदर यहां पर हमें लिखना होता है size कितने size का हमें array बनाना है और उसके बाद यहां लगा देंगे semicolon so यह statement होता है to create an array, अगर integer type का array हमें बनाना है तो size का मतलब यहां 5, 10, जितना भी आप size लेना चाहते हो अपने array का और अगेन फिर से बता दूँ कि यहां पर जो भी size का value आप बता दोगे एक बार आपके program के बीच में आप उस size को बदल नहीं सकते मालो for example अगर आपने 5 size का array बनाया है तो 5 size का ही रहेगा बीच में change नहीं कर सकते आप उसको अगेन, यहां पर अगर आपको string type का array बनाना है तो यहां पर लिख दोगे string और इस बार array का नहीं आप change कर सकते हो इस बार आप w ले लो तो यहां पर w is equal to फिर हो जायागा new और इस बार आप string type का ली हो तो यहां पर हो जायगा string और यहाँ पर हो जाएगा, again, size आप define कर दोगे, तो यह statement लिखे आप एक string type का array बना सकते हो, so इस तरह हम arrays को बनाते हैं, एक और तरीका भी होता है, एक तो यह तरीका हो गया, एक और method होता है, method 2, दूसरे method में हम क्या गरते हैं, हम directly arrays को बना सकते हैं, like for example, अगर आपको एक integer type का array बनाना है, तो आप लिख सकते हो, int a is equal to, आप direct वहाँ पर values को define करके भी array बना सकते हो, right, आपको मालो, user से input नहीं कराना है, आपको खुद का array बनाना है, तो यहाँ पर आप दे सकते हो, 1, 2, 4, 5, and 6, इस तरह कोई values आप दे सकते हो, तो यह एक integer type का array आप अपने आप से बना सकते हो, खुद से values दे के, तो दो तरीके होते हैं इसके, यह वाला है method 1, और नीचे वाला है method 2, इन दोनों तरीकों में से किसी भी एक method का यूज करके आप arrays को बना सकते हो, बट most programs में, जहाँ पे user से आपको input कराना होगा, वहाँ पे आपको पहला वाला तरीक, यानि कि array को पहले declare करके, तब जाके उसमें values को input करवानी होंगे आपको, यह तरीके होते हैं arrays को बनाने के, अब इसके बाद एक और चीज़ देखते हैं, अब माल लो, जैसे हमने एक array for example बनाया है, यहाँ पे, एक example लेते हैं, और आपको यहाँ पे explain करता हूँ, जैसे माल लो, for example हमने एक integer array बनाया, यहाँ पे मैं लिखूंगा int, और array का नाम कुछ भी ले सकते हो, आप यहाँ आप में ले लेता हूँ a, और यहाँ पे square bracket is equal to new, और यहाँ पे int, और suppose हम यहाँ पे, ज्यादा बड़ा array नहीं बना रहे हैं, suppose 5 values का हम array बनाने जा रहे हैं, यहाँ पे मैंने size दे दिया 5, तो जैसे ही आप यह statement लिखते हो अपने program में और program को run करते हो, इससे होता क्या है, यह program आपकी memory में 5 spaces का एक array define कर देता है, मतलब कि 5 spaces वो occupy कर लेता है memory में, और वहाँ पे आपका एक memory में array तयार हो जाता है, empty array, ठीक है अभी इसमें कोई values नहीं होती हैं, और यह empty array आपका memory में बनके तयार हो जाता है, और यहाँ पे इनी boxes को हम index number से define कर सकते हैं, 0, 1, 2, 3, and 4, मतलब यह memory locations आपकी a lot हो जाती हैं आपकी memory device के अंदर, अब आप programming में जो भी values यहाँ पे दोगे, वो जाके memory में linear way में save हो जाएंगी, और इनके hex codes होते हैं basically memory में, मतलब इन memory locations के कुछ codes होंगे, कुछ addresses होंगे, लेकिन उससे आपको कोई मतलब नहीं होता है, आपको यहाँ पे array की indexes से मतलब है, मतलब यहाँ पे जब आप लिखते हो a at 0, इस तरह a लिखा, अगर आपको कोई value वहाँ दे नहीं है, जैसे मानलो for example, आपको चौथी place पे एक value देनी है, मैंने मानलो लिखा a at 4 is equal to, मानलो मैंने लिखा 2, तो क्या होगा, यहाँ पे 20 ले ले लेते हैं चलो, तो यहाँ पे a at 4, यहनि 4th index पे क्या हो जाएगा, एक value जाके save हो जाएगा, that is equal to 20, so इस तरह हम array के अंदर के elements को access करेंगे, कैसे करेंगे, आप array का नाम लिखोगे, फिर array के square bracket के अंदर उसका index लिखके आप उसको access कर लोगे, चाहे आपको value input करानी होगी, तो आप इस तरीके से करा लोगे, और for example, आपको array का कोई एक element प्रिंट कराना होगा, तो आप कैसे लिखोगे, SOPLN, और एक element सिर्फ प्रिंट कराना है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो, A at 4, तो यहाँ पे A at 4 के अंदर जो भी element होगा, यह square bracket होगा, फिर round bracket, and then semicolon, तो यहाँ पे जो भी आपका A at 4 पे element होगा, वो particular element यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, SO यह एक-एक element को access करने के लिए हमने देखा, कि single element array का access करना है, तो इस तरीके से हम कर सकते हैं, अब बात आती है कि पूरे complete array को कैसे access किया जाएगा, SO जैसे मानलो हमाएं सामने एक problem है, wrap to input 10 values from the user and print them, suppose हमसे question में कहा गया है कि हमें user से कोई भी 10 values input करानी है, और यहाँ पे हम number type की values ही लेंगे, मतलब integer type की values लेंगे simplicity के लिए, SO मानलो for example हमें 10 value user से input करानी है एक array में, कैसे कराएंगे इसके बारे में बात करता है, और यह कराएंगे का purpose यह ही है कि आपको यह समझ में आ जाए कि array में values को कैसे input कराया जाता है, SO मानलो for example हमें user से array में values को input कराना है, तो हम कैसे कराएंगे, हम यहाँ पर बना लेंगे class, और class भी दे सकते हो ABC, आप यहाँ पर scanner को import भी करा लेना, वह में यहाँ पर नहीं करार हूँ, वह मैं समझ के चल रहा हूँ कि आपको आता होगा, इसके बाद यहाँ पर हम बनाएंगे public static void main, SO यह मैंने बना लिया main function, public static void main string args, अब इसके अंदर हम कैसे values को input कराएंगे from the user, सबसे पहले तो हमें scanner का object बनाना पड़ेगा, scanner class import आप करा लेना उपर, तो यहाँ हो जाएगा scanner sc is equal to new scanner, तो क्योंकि user से हमें input कराने के लिए, कोई भी एक method to use कर नहीं होता है, तो यहाँ पर हम scanner class का use कर रहे हैं, यहाँ हो जाएगा system.in, यह मैंने scanner class का object बना लिया, अब हम user को message दे देंगे, sop ln enter 10 numbers, यहाँ पर user को हमने message दे दिया to enter 10 numbers, अब कैसे input कराएंगे array में समझना, अब यहाँ पर दिको दो तरीक है, आप पहले तो array को बनाओगे, क्योंकि user से values input करा रहे हो, तो पहले आपको array को यहाँ declare करना होगा, so array declare करने का क्या तरीका होता है, मैंने बताया था, आप लिखोगे int, किस type का आप array बना रहे हो, वो type बताओगे, फिर उसके बाद array का नाम कुछ भी ले सकते हो, इस बार चलो हम ले लेते हैं b, तो int b और b के आगे आपको लगाना पड़ेगा, square bracket ताकि आप बता सको, कि यहाँ पर b आपका एक array variable है, equal to, यहाँ हो जाएगा new, और उसके बाद फिर से आप type बताओगे, और उसके बाद यहाँ पर square bracket में आपको size बताना होगा, आपको 10 values लेनी थी तो यहाँ पर size दे सकते हो 10, अब यहाँ पर b वाले array में हमें values को input कराना है, कैसे input कराएंगे, b एक अकेला variable तो है नहीं, b के अंदर 10 places हैं, पहले b 0 होगा, फिर b 1 होगा, b 2 होगा, और इसी तरह b 0 से लेके b 9 तक आपकी boxes होगी, जहाँ पर आपको values input करानी है, तो एक तरीका तो यह है, आप यहाँ पर एक-एक element बैट के लिखो, b at 0 is equal to sc.next int, उसके बाद फिर से एक element यहाँ पर आप b1 लिखो, b1 is equal to sc.next int, इस तरह करते-करते आप पूरा b 9 तक लिखो, मतलब 10 बार यही statement बैट के लिखो, लेकिन programming में ऐसे हम नहीं करेंगे, programming का मतलब ही क्या रहे जाएगा, जब आप 10 बार वही चीज बैट के लिख रहा हो, programming का मतलब ही होता है कि अगर same task आपका कोई है, तो उसको आप loop की मतलब से कर लो, इसलिए तो हमें programming के loops दिये जाते हैं, यहाँ पर हम loop का use करेंगे, यही काम जो b0, b1, b2 इस तरह हम elements को एके करके input करा रहे हैं, यही काम हम loop की help से करते हैं एक बार में, हम एक ही बार लिखेंगे loop बार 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 चलेगा, और वो b0, b1, b2 इस तरह करके सारे 200 elements को input करा लेगा from the user, यहाँ पर कैसे करते हैं देखना, यहाँ पर हम एक loop बनाएंगे सबसे पहले, इसको मैं हटा देता हूँ, यहाँ पर हम loop बनाएंगे, यहाँ पर loop बनेगा हमारा for int i is equal to, अब indexes कहां से शुरू होती है, index हमाई शुरू होती है 0 से, तो यहाँ loop हमारा start होगा 0 से, क्योंकि i index के लिए हम बना रहे हैं, so i starts from 0, i less than, जितनी length होगी हमारे array की उससे एक कम तक, यानि कि i less than 10, यानि कि 0 से लेके 9 तक loop चले गए, फिर i++, उसके बाद, अब इस loop के अंदर हम लिख देंगे, यहाँ पे हो जाएगा b, b हमारा array है, उसके अंदर index हम i दे देंगे, i change होता रहेगा बार बार, तो यहाँ पे हो जाएगा b at i is equal to, यहाँ हो जाएगा sc.next int, इससे क्या होगा, पहली बार ही जब loop चलेगा तो हो जाएगा, b0 is equal to sc.next int, b0 element आजाएगा, फिर b1, फिर b2, इस तरह एके करके सारे array indexes, यह सारे array के places आपके fill होते जाएगे, from the user input, यहाँ पे user से input हमने करा लिया है, इसके बाद, अगर आपको इसको printing करानी है, सो यह तो हो गया input, यहाँ पे आप comment दे सकते थे, यह हो गया user input, तो user input के लिए आपको क्या use करना पड़ा, आपको एक loop use करना पड़ा, तो हमेशा यह चीज याद रखना, कि जहाँ भी array आएगा, array पे कोई भी आपको काम करना है, चाहे input हो, चाहे array में input हो, चाहे array का output हो, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वहाँ पे loops का use करना पड़ेगा, loop is must, तो यहाँ पे कोई भी काम करना हो, चाहे array का input कराना हो, बिना loop के करोगे तो आपको वही काम बार बार लिखना पड़ेगा, loop का use कर लोगे, तो single statement पे आपका वही काम हो जाता है ठीक है? तो अगर आपको यही for example loop print करना है तो यहाँ पर printing के लिए आप क्या अगर सकते हो यहाँ पर मैं statement दोओंगा तो यहाँ पर अगर हमें print करना हो for printing, so print करने के लिए यहाँ पर again हमें एक loop चलाना पड़ेगा for int i is equal to 0 जब भी आपको कोई काम कराना होगा आप 0 index से लेके array की length से एक कम तक का loop चला होगे यहाँ हो जाएगा i less than 10 और यहाँ हो जाएगा i plus plus अगर आपको print कराना है तो print के लिए आप सीधेज़ दे statement देदोगे sopln और यहाँ पर sopln मतलब system.out.print sopln यहाँ पर हो जाएगा b at i तो यहाँ पर b at i मतलब पहले b 0 आएगा b 0 का value print होगा फिर b 1 जो b 1 पर element होगा फिर b 2 element print होगा and so on जितने भी आपके array में elements होगे वो सारी values यहाँ पर print हो जाएगी so अब इस loop को बंद कर देंगे यहाँ और उसके बाद यहाँ main function और अपनी class को भी बंद कर देंगे तो यह program आपका हो जाएगा to input the values from the user यह program आपका user से 10 values input करेगा उसके बाद values को input कराने के बाद यह उनको print भी करेगा तो यहाँ पर हमने ख्याद कुछ नहीं किया बस हमने user से values को input करेगा और सीधे से देंगे उनको print कर दिया अब array में क्या होता है array में अगर आपको कोई काम करना हो जैसे मानलो program जब आएगा तो आपसे कहेगा कि user से values को input करा हो फिर उस पे कुछ operation करो मानलो sum निकालो, average निकालो या फिर उनको values को sort करो तो जो भी काम होता है जो भी यहाँ पर जो आपको काम कहा जाएगा वो आप इस जगा पर करते हो जो भी आपको work कहा जाएगा question में वो work आपका बीच में होता है पहले input होगा यहाँ पे input होगया पहला काम फिर उसके बाद second काम आपका होता है जो आपसे work कहा जाएगा और last काम क्या होता है third काम आपका हो जाता है to print the values इसका आप चाहते इस screenshot ले लो जब भी आप program बनाओगे तो आपका class बनेगा फिर main function बनेगा यहाँ पे देख लो फिर उस main function के अंदर आप user से values को input कराओगे इस तरह से input इस तरह होगा हमेशा और उसके बाद यहाँ पे second काम आप वो काम करोगे जो आपसे question में कहा जाएगा आपको sum निकालना है average निकालना है maximum minimum find करना है जो भी करना है वो इस जगह आप काम करोगे उसके बाद तीसरी चीज़ आ जाती है उस array को आपको print करना लास्ट में आप उस array को print कर दोगे इस तरीके से तो आई होप आप लोग को इस सारी चीज़ समझ में आ गही होगी तो चलो अभी हम लोग blue.j open करके array के उपर basic program बनाते हैं जल्दी से अभी जो हम लोगों ने program देखा था जहां पर हमने user से 10 values को input किया था और फिर उन values को print भी किया था वो program मैंने यहां पर type करके रख लिया है यहां पर देख सकते हो आप input कराओगे array को तो आपको वहां पर एक loop ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा input कराने के लिए यहां input हो गया है दिन उसके बाद यहां पर हमाई printing हो गई है जब भी array का program आएगा यह दो काम तो आपको करने ही होंगे पहला काम आपका input वाला होता है array को input करवाना है यानि कि array के अंदर values को input कराना from the user and then आप print कर देते हो उन values को अब यहां पर मैंने एक extra काम किया है यहां पर print करने से पहले मैंने यहां पर एक message दे दिया है that the array elements are और यहां पर आप एक और change भी कर सकते हो यहां पर array के elements को अलग-अलग line पर print करने की जगह आप यहां पर क्या अगर सकते हो एक ही line पर सारे elements को print कर सकते हो उसके लिए आपको क्या change करना पड़े का बता देता हूँ यहां पर print ln मैंने लिखा है यहां पर अगर ln हटा देते हैं तो क्या होता है जितने भी elements print होते है यहां पर element print होगा फिर एक comma print होगा फिर अगला element फिर एक comma तो इस तरह करते करते एक ही line पर सारे elements आपके print हो जाएंगे अगर यहां पर आप ln नहीं लगाते हो तो खेक है तो यह हमारा program है अभी हम इसको run करते हैं यहां पर मैं इसको run कर रहा हूँ यहां पर यहां पर प्रोग्राम रन हो गया है यहां पर देखो message print होके आगया है that enter 10 numbers मतलब हम यहां पर prompt किया रहा है to enter the values मतलब हम user है तो as user में यहां पर कोई भी 10 numbers input करेंगे so for example मालो मैंने input किया 1 मैं sequence में number दूँगा so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 तो यहां पर 10 तक मैंने values दे दी है sequence में दी है कोई दिक्कत नहीं है आप random values भी दे सकते थे और जैसे हम यहां पर अभी enter को press करेंगे हमारा output आजाएगा so यहां पर enter प्रेस करते है so finally यहां पर print होके देखो आ गया है that the array elements are और यहां पर नीचे array के सारे elements एक line में print होके आ गये है अगर यहां पर उपर आप print ln लगा देते तो सारे elements अलग-अलग line पर print होके आते है so यहां पर यह हमारा array का program और इतना program आपको लिखना ही पड़ेगा किसी भी array के program में minimum इतना तो आपको करना ही पड़ेगा एक आपका input होगा और एक आपका print वाला काम होगा और जो भी आपको array के उपर operation करने के लिए बोला जाएगा वो operation आपका इस जगह होता है मतलब की work operation आपके इस वाले part में होता है बीच में input के बाद और output के पहले यहाँ पे आपका जो भी बोला जाएगा आपसे operation करने के लिए इस जगह पे आप कर दोगे तो यहाँ पे इस program में हमें से print करना था values को तो हमने कर दिया है अब array के उपर आपके कई programs आ सकते हैं तो उन programs को आप जाके मेरी इस playlist में check out कर सकते हो So I hope आपको array का पूरा concept अच्छे समझ में आया होगा So अगर आपको यह वीडियो informative लगाओ अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को like जरू करना और साथ में वीडियो अपने friends के साथ भी शेयर करना ताकि उनके लिए वीडियो helpful हो और अगर आप class 10 computers का मेरा पूरा course देखना चाहते हो तो उसके लिए आप हमाई website को विजिट कर सकते हो या फिर आप हमाई app को भी download कर सकते हो So चलो, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किल देन take care, see you and bye